Welcome back traders with another learning video. तो ट्रेडर्स, ये BASICS TO ADVANCE का पार्ट टू है। अगर अभी तक आपने पार्ट वन को नहीं देखा है तो जाओ देखो, मैं डिस्क्रिप्शन में PLAYLIST का लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जाके पार्ट वन को देख सकते हो। और मैं आई बटन में भी दे दूंगा ऊपर की तरफ, वहाँ पे भी आप क्लिक करके देख सकते हो। अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं ओपन करवाया तो करवा लो, जब तक आपका डीमैट अकाउंट ओपन होगा तब तक आप बहुत कुछ सीख जाओगे। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डीमैट अकाउंट्स के लिंक के प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से भी अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। ट्रेडिंग करने के लिए आपको इन दो कैंडल्स का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा ये कैंडल कैसे बनते हैं और इन दोनों कैंडल का काम क्या है। आप एक ग्रीन कैंडल देख रहे हो, इसको हम बोलते हैं बुलिश कैंडल। बुलिश मतलब मार्केट ऊपर जाने में जो होता है उसको हम बुलिश बोलते हैं। ये जो रेड देख रहे हो ये होता है बेरिश कैंडल। जब हमारा प्रडिक्शन होता है मार्केट नीचे जाएगा तो ये हम उसको बेरिश बोलते हैं। ठीक है, आपको इतना समझ में आ गया। जो ग्रीन है वो बुलिश में आता है, जो रेड है वो बेरिश में आता है। देखो मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, एग्जांपल बताने के बाद मैं बताऊंगा ये कैसे काम करते हैं। ठीक है, जैसे मान लो पेट्रोल है, ठीक है, पेट्रोल का प्राइस मान लो मैं नब्बे रुपये लेता हूँ। अब ये मत कहना कि सर हमारे यहाँ पे तो पेट्रोल का प्राइस ये है वो है, जस्ट मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ। ठीक है, जैसे कि मैं एक पेट्रोल का प्राइस का जो ले रहा हूँ वो है नब्बे रुपये है। ठीक है, ये इसकी ओपनिंग प्राइस है। मैं क्या कर रहा हूँ, इसकी ओपनिंग प्राइस क्या कर रहा हूँ, नब्बे रुपये पे ले रहा हूँ। पर क्या हुआ, ये जो नब्बे रुपये पे शुरू हुआ पर ये नब्बे से कम होकर ये चला गया अस्सी रुपये पे। ठीक है, ये चला गया अस्सी रुपये पे, पर ये अस्सी रुपये पे रुक नहीं पाया, अस्सी रुपये पे रुक नहीं पाया। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमें पता लगा कि इसने ये अस्सी रुपये का लो मारा है। ठीक है, अस्सी रुपये का लो मारा है, इसी अस्सी रुपये पे रुक ना पाया और ये वापस ऊपर की तरफ जाने लग पड़ा। फिर यहाँ से ये किया नब्बे पे, नब्बे से गया पंचानवे पे, ठीक है, पंचानवे से गया ये हंड्रेड रुपीज़ पे। ठीक है, तो हंड्रेड रुपीज़ पे जाने के बाद ये यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, तो मतलब यहाँ पे ये हाई मारा और ये वापस से नीचे आके पंचानवे रुपये पे क्लोज़ कर दिया। क्या कर दिया, क्लोज़ कर दिया इसने पंचानवे रुपये पे। तो इससे हमें क्या पता लगा कि जो पेट्रोल है वो इसका जो ओपनिंग प्राइस है वो था नब्बे रुपये, ये हमारा ओपनिंग प्राइस था नब्बे रुपये, और इसने लो कितने रुपये का मारा, अस्सी रुपये का लो मारा इसने। ठीक है, और इसने हाई कितने का मारा, हाई मारा इसने हंड्रेड रुपीज़ का, और ये क्लोज़ कितने पे हुआ, ये था इसका क्लोजिंग पॉइंट पंचानवे रुपये। ठीक है, ये हमारा ओपनिंग प्राइस है, ये हमारा क्लोज प्राइस है, ये हमारा हाई प्राइस है और ये हमारा लो प्राइस है। तो इसमें आपको क्या पता लग रहा है, जो पेट्रोल का प्राइस है वो बढ़ा है, मतलब जो नब्बे रुपये का पेट्रोल था वो पंचानवे रुपये पे जाके क्लोज हुआ है, मतलब यहाँ पे आपको पाँच रुपये का जो है यहाँ पे बढ़ोतरी देखने के लिए मिल रहा है। ठीक है, अब मैं आपको कैंडल्स के माध्यम में बताता हूँ कैंडल्स में कैसे दिखता है ये।
जैसा मैंने अभी आपको एग्जांपल बताया था पेट्रोल का, वैसे अब देखो ये कैंडल्स में कैसे काम करता है। मान लो यहाँ पे कोई भी स्टॉक है, कोई भी स्टॉक रैंडमली है, उसका प्राइस जो पचास रुपये से ओपन हुआ, वो प्राइस बढ़ने की जगह कम होके बीस रुपये पे चला गया, पर वो बीस रुपये पे नहीं रुका, वापस से ऊपर जाना शुरू हो गया, मतलब उसमें प्राइस में इंक्रीजिंग आनी शुरू हो गई। प्राइस वो धीरे धीरे बढ़ता रहा बढ़ता रहा, वो चला गया सौ रुपये पे, सौ रुपये को भी क्रॉस करके वो चला गया डेढ़ सौ रुपये पे, डेढ़ सौ रुपये पर वो रुक ना पाया और उसका प्राइस में कमी आनी शुरू होगी, मतलब प्राइस उसके गिरने लगा और जाके वो क्या किया, सौ रुपये पे क्लोज कर दिया। तो इससे हमें क्या पता लगा, जो ये कोई भी स्टॉक है एक्स वाई जेड, इसका जो ओपनिंग प्राइस है वो प-, वो था पचास रुपये, ये हमारा था ओपनिंग प्राइस, ठीक है। और ये क्या किया, इसने लो मारा बीस रुपये का, ये हमारा लो पॉइंट है बीस रुपये का, और यहाँ पे बीस रुपये पे वो रुका नहीं, ऊपर गया, ऊपर गया पहले हंड्रेड रुपीज़ का, हंड्रेड रुपीज़ पे भी ये क्रॉस करके डेढ़ सौ पे भी गया, डेढ़ सौ रुपये पे जाने के बाद ये वापस नीचे आ गया। इससे हमें क्या पता लग रहा है, ये जो डेढ़ सौ रुपीज़ है ये इसने हाई मारा था, ठीक है, ये इसका हाई पॉइंट है, और इसने क्या किया, क्लोज कर दिया हंड्रेड रुपीज़ पे, इस इसमें कर दिया क्लोज हंड्रेड रुपीज़ पे। तो इससे हमें क्या पता लग रहा है, कोई ये जो स्टॉक था एक्स वाई जेड, इसका जो ओपनिंग प्राइस था वो पचास रुपये था, पचास रुपये से वो गया सौ रुपये पे, ठीक है, मतलब इसमें पचास रुपये का जो है हमें बढ़ोतरी देखने के मिला, इसे पचास रुपये का प्राइस इंक्रीज हुआ, जबकि इसने लो बीस रुपये का किया है और हाई डेढ़ सौ का मारा है, ठीक है। तो ये होता है ग्रीन कैंडल, इसे हम बोलते हैं ग्रीन कैंडल, जिसमें हमें प्राइस इंक्रीज होता हुआ दिखता है। देखो ये जो आप ग्रीन कैंडल देख रहे हो, ग्रीन कैंडल का क्या सीन है, ग्रीन कैंडल हमेशा नीचे से ओपन होगा और वो ऊपर की तरफ जाएगा, ऊपर से ये ओपन नहीं होता है, ऊपर से ओपन नहीं होता है, ये नीचे से ओपन होगा और ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। इसको हम बोलते हैं ग्रीन कैंडल। बहुत ईजी था, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखो रेड कैंडल एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक चीज़ बता देता हूँ। देखो मैंने आपको क्या बताया था, ग्रीन कैंडल हमेशा नीचे से ओपन होता है और वो ऊपर की तरफ जाता है, क्योंकि ये बुलिश कैंडल होता है, ठीक है। और रेड कैंडल क्या होता है, रेड कैंडल ऊपर से ओपन होगा और वो नीचे की तरफ जाएगा, क्योंकि ये बेरिश में आता है, डाउनफॉल में, ठीक है। ये आपको सिंपल समझ में आ गया होगा। अब ये समझो, मान लो ये जो ग्रीन कैंडल का बोल रहा हूँ नीचे से शुरू होता है, जैसे ये नीचे से शुरू हुआ और ये ऊपर जाने की बजाय अगर ये नीचे जाना शुरू हो जाएगा तो ये ग्रीन की जगह रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये क्या होगा, ग्रीन की जगह रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। जब ये वापस ऊपर जाना शुरू हो जाएगा, वापस ऊपर जाना शुरू हो जाएगा, ये फिर से ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा और ये जो रेड में कन्वर्ट हुआ था ये एक विक बन जाएगा। मैं अभी आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा विद पिक्चर के साथ, ठीक है। ये हो गया ग्रीन का कॉन्सेप्ट।
अब रेड का कॉन्सेप्ट क्या है, रेड हमेशा ऊपर से ओपन होता है, वो नीचे की तरफ जाता है। मान लो वो नीचे जाने के बजाय ऊपर जाना शुरू हो गया तो ये जो रेड आप देख रहे हो ये रेड ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये बेरिश में आना तो वहाँ पे ये बुलिश में जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और ये ऊपर जाके मान लो ऊपर जाके नहीं सस्टेन कर पाता है, वापस से नीचे आना शुरू हो जाता है, जहाँ से ये ओपन हुआ था उसके नीचे आना शुरू हो गया तो ये वापस से रेड में आ जाएगा, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता लगेगा, जहाँ पे ये ऊपर गया था, जो इसने हाई करके आया था, ये इसका वीक पॉइंट में आ जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया रेड कैंडल हमेशा ऊपर से ओपन होता है। तो यहाँ पे कोई भी स्टॉक है, मतलब एक्स वाई जेड एग्जाम्पल ही लिया जस्ट हमने, यहाँ पे मान लो कोई स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ से ओपन होता है, वो नीचे जाने की बजाय ऊपर जाना शुरू हो जाता है, मतलब ये जहाँ से ओपन हुआ था वहाँ से ऊपर जाना शुरू हो गया, मतलब ये अब ग्रीन में कन्वर्ट हो गया है। वो ऊपर जाते जाते वो डेढ़ सौ रुपये पे गया, पर यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया यहाँ पे, क्योंकि सेलर्स की पावर ज़्यादा थी, तो वापस से इसको नीचे ले आना शुरू कर दिए प्राइस को। तो ये प्राइस वापस से ऐसे नीचे आना शुरू हो गया। जैसे ही वो अपने ओपन प्राइस पे पहुंचा और उसको क्रॉस करके जैसे नीचे आ जाएगा तो ये वापस से रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे जैसे ये नीचे जाना शुरू हो गया, ये पहले गया पचास पे और इसको भी ब्रेक करते वो चला गया बीस रुपये पे, ठीक है। बीस रुपये पे वो सस्टेन ना कर पाया और वापस से वो ऊपर जाना शुरू हो गया। जैसे ही वापस ऊपर जाना शुरू हो गया, ये जाके क्या किया, फिफ्टी पे जाके अपना क्लोज दे दिया। तो इससे हमें क्या पता लगा कि ये जो ओपनिंग प्राइस है इसकी वो है हंड्रेड रुपीज़ पे, ठीक है। ये हमारा हो गया ओपन प्राइस। और इसने जो है हाई कितने का लगाया, हाई लगाया इसने डेढ़ सौ रुपये का, ठीक है। अब ये वाला जो आप पॉइंट देख रहे हो ना, इसी को हम विक बोलते हैं, ठीक है, इसी को हम विक बोलते हैं। और ये क्या किया मार्केट, देखो वो मार्केट नीचे गया बीस रुपये पे, पर यहाँ पे सस्टेन ना कर पाया, जिसको हम लो बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा लो पॉइंट हो गया, यहाँ पे सस्टेन ना कर पाया और ये जाके पचास पे क्लोजिंग दे दिया, ठीक है। इसका क्लोज पॉइंट है पचास पे। तो इससे हमें क्या पता लगा, कोई भी मतलब पर्टिकुलर स्टॉक है वो हंड्रेड रुपीज़ पे ओपन हुआ और इसने जो हाई अपना किया वो डेढ़ सौ रुपये पे किया और जिसने लो किया वो बीस रुपये का मारा और पचास रुपये पे जाके क्लोज कर दिया। मतलब जो इसमें सेलर्स हैं अभी भी पचास रुपये के प्रॉफिट में हैं। देखो आप, आपको ये समझना पड़ेगा, मार्केट भले ही ऊपर जाए, मार्केट भले ही नीचे आए, दोनों में प्रॉफिट लॉस होता है। आप चलते हुए मार्केट में प्रॉफिट कर सकते हो, मतलब बुलिश में भी आप प्रॉफिट कर सकते हो, बेरिश में भी आप प्रॉफिट कर सकते हो। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था कैंडलस्टिक्स पैटर्न का। मैं आपको जस्ट एग्जांपल पिक्चर के साथ बता देता हूँ कि ये आपको कैसा देखने के लिए मिलता है। देखो कुछ इस प्रकार का कैंडल था जो मैं आपको समझा रहा था। यहाँ पे देखो ग्रीन कैंडल आपको दिख रहा होगा, यहाँ से ये ओपन हुआ, ठीक है, यहाँ पे ये ओपन हुआ और यहाँ पे जाके ये क्लोज कर दिया। तो इसका हाई देख रहे हो आप, इसका हाई पॉइंट ये है, इसका लो पॉइंट ये है। आप ये जो काले कलर का ये देख रहे हो, ब्लैक कलर का, ये जो आपको ये दिख रहा है, इसको विक बोलते हैं, ठीक है, इसको हम बोलते हैं विक, ठीक है। इससे पता क्या लगता है कि प्राइस इतना लो मारा था, ये इसने इतना हाई किया था प्राइस ने, ठीक है। ये हमारा बुलिश में होता है। बेरिश में ये वाला, जैसे मैंने आपको रेड कैंडल बताया, ठीक है, ये सेम है। ये वाला जो आपको चीज़ दिख रहा है, ये इसको हम विक बोलते हैं। इससे हमें यही पता लगता है कि जो कैंडल है वो कितने रुपए का हाई किया और कितने रुपए का लो किया। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैंडल्स कैसे काम करते हैं और ये कैंडल्स बनते कैसे हैं और प्राइस में कैसे दिखते हैं ये, ठीक है। तो ये पार्ट टू था। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा, जाओ पार्ट वन भी देखो, आपको उसका कुछ ना कुछ नॉलेज देखने के लिए मिल गया होगा। I hope आपको इस वीडियो से बहुत सारे लर्निंग पॉइंट्स मिले होंगे। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं आप कभी भी नहीं बोलता हूँ लाइक सब्सक्राइब करने के लिए, पर मैं आप बोल रहा हूँ प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि मेरे को भी मोटिवेशन मिले और मैं जल्द से जल्द नेक्स्ट पार्ट लेके आऊँ। और अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करवाया तो जाओ अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाओ, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। आप किसी में भी अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हो। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाते हो तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे ई बुक्स को एक्सेस कर सकते हो। तो जाओ अभी अपना डीमैट अकाउंट ओपन कराओ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.